IQJet9 इंडिया में तो लो जो गिया है, इस रेंज में जो भी स्मार्टफोन है उसको भी कंप्यर करके भी बताऊंगा कि कौन सा मुवाइल बेस्ट हो जाए IQJet9 की प्राइस की बात को यह तो इतलब 20,000 से स्टार्ट होता है इसका वेसिक बेंड का प्राइस इसमें Mediatek Dimensity 72 चिपसेट दिया गया है, बहुत ही अच्छा चिपसेट है और इस चिपसेट वाला मुवाइल 20-30,000 के बीच की रिज में ही देखने को मिलेगा लेकिन कटोती कहां कर ली गई है, इसमें रेम टाइप और स्टोरेज टाइप में कटोती कर ली गई है, स्टोरेज टाइप बहुत ही इन्पोर्टेंट रोल निवाता है परफॉर्मेंच में, इसको इग्नोर आप बिल्कूल भी नहीं कर सकते हैं योफास 2.2 स्टोरेज टाइप इसमें दिया गया है, इसमें दिया गया है, आपको का ओपरेटिंग सिस्टम किस तरह का आता, आप लोगों को पता भी होगा, इसमें ब्लोट वेर तो आएगा ही, होता यह है कि कोई भी मॉइल में अगर कस्टम एश्कीन चरहा जाता है, भी मॉइल का ओपरेटिंग सिस्टम को हेबी कर देता है, जिससे मॉइल स्लो हो जाता है, 5000 एमेज की बैटरिक 44 वाट का फास चार्जर दिया गया है, इसमें कुछ दिक्कत नहीं है, केमरा सेट अप की बात करें, तो मेन केमरा 50 पासल का दिया गया है, दूसरा 2 मैसल का केमरा द सकते हैं, इसमें ultra wide angle camera भी मिल जाता है, सासत कडबी display आता है, display का look बहुत ही अच्छा दिया गया है, रेम टाइप और storage टाइप का भी धियान रखा गया है, रेम टाइप RVR 5 दिया गया है, storage टाइप UFast 3.1 दिया गया है, clean operating system आता है, और processor में भी कमी नहीं छोड़ी गई है परफॉर्मिस वाई लावा ब्लेज कर 5G बेश्ट होगा IQ Z9 से आपको यह लगता होगा कि नहीं प्रोसेसर तो IQ Z9 में अच्छा है हो प्रोसेसर अच्छा है लिए प्रोसेसर से कंपेर नहीं कर सकते हैं उसमें ओपरेटिंग सिस्टम रेम टाइप अश्रोरेज टाइप यह दिंकि वरिमाइप